ये वीडियो देखे बगएर अपार्टमिन आपको बिल्कुल नहीं करीदना चाहिए आपको बताने वाले है आपको स्मॉल राइस को क्यों शुरू में तरजी देनी चाहिए इन कंपेरिजन ओफ हाई राइस हाई राइस के ओतर बीस फ्लोर तीस फ्लोर या ठारह फ्लोर का मेगा प्रिजक्ट जो के एक कड़ों पे बन रहा हो उसके ना खरीदें स्मॉल राइस में हरीड़ा ही जो के 2.300 ग अच्स चार सौ गरणusta पे एक 6 फ्लोर ची स्पवर से लेकर 12 फ्लोर तक की बनतावा प्रोजक्त होता है उशकी वज़य है यह की क्या हाई-शर बनते पहलर पाइम लग जाता है tiles लग रहे हैं, cabinetry लग रही है तो उसमें कितना जादा आपको time लग जाएगा चार साल का project deliver होगा बंते-बंते 8 साल में तो आपको जो एक wait करना पड़ेगा वो painful situation उससे बशने के लिए आज मैं आपको बता रहा हूँ कि small rise खरीदें, 2 साल का तो time line हो गया, 3 साल का होगा 6 महीने delay होते होते है, grace period में आपको वो मिल जाएगा और जब वो आपको मिल जाएगा considering apartment अच्छा हो, location अच्छी हो, facing अच्छी हो वो बेच के future में आप फिर high rise ready to move by कर लेगा लेकिन आपका वो waiting period तो बच जाएगा जो के मैं आपको जिससे बचाना चाह रहा हूँ for example, अगर आप high rise की example देते हैं आज इमार के towers वो तक incomplete हैं कुछ complete हो गया है अगर आप देखते हैं, berry icon tower हमारा high rise लेकिन वो बंद पड़ा हूँ है इस तरह की और मिसाले हैं आपको high rise की जो के आपको मसले में आ जाती है for example, lucky one देख लें, lucky one का mall का अपसे तयार हूँ है लेकिन उसके पीछे के जो अपार्टमेंट से वो भी तक तयार नहीं है तो this is why I recommend you buying small rise and then selling उसको बेच के high rise करीदने ready to move पैसे भी, दोनों के सेम होता है तो high rise का अपना मज़ा है कि उसमें lobby shop भी बड़ी अच्छी है XYZ whatever the reasons कि अंदर पार्किंग में लियर लिफ्ट अच्छी हुशादा तो this is me Sajid Kazim Adarizwi, recommending you small rise in Bairatown, Karachi अपनो बहुत बहुत ख्याल रखेगा, Allah आफिस